जहां एक तरफ भारत्य टीम औस्ट्रेलिया के खिलाफ बॉडर गावस का ट्रोफी में व्यस्त है तो वहीं दूसरी ओर टीम इंडिया से बाहर चल रहे ओपनर शिखर धवन ने हाली में एक इंटिव्यू दिया धवन पिछले कुछ समय से खराब फॉम में थे जिस वज़र से उन्हें चैन करताओं ने बाहर का रास्ता दिखा दिया उनकी वापसी भी अब काफी मुश्किल ही दिखाई दे रही है एक इंटिव्यू के दौरान उन्होंने इस बात का खुलासा किया कि ड्रेसिंग रूम में इशान किशन उन पर हर बात पर तंज कसा करते थे जिसके बाद धवन ने उन्हें चेतावनी भी दी थी एक इंटिव्यू के दौरान उनसे पूछा गया कि क्या ड्रेसिंग रूम में आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि ऐसा लगा हो जैसे मजाग जादा हो गया धवन ने इसका जवाब देते हुए कहा जी हाँ हुआ है एक बार हुआ था ऐसा इशान के साथ वो बार बार मेरे साथ मजाग कर रहा था इस बीच रिपोर्टर ने पूछा कि कैसा मजाग धवन ने कहा वो मेरे हर बात पर तंज कसा करता था तो मैं थोड़ा गरम हो गया उसके बाद मैंने उसे समझाया और वो पूरी तरह से ठीक हो गया था मले इस शिखर टीम इंडिया से बाहर चल रहे हूँ लेकिन वो जल्द ही IPL में खेलते नज़र आएंगे शिखर धवन पंजाब किंग्स के नए कप्तान होंगे धवन IPL सीजन 2022 में किंग्स के साथ जुड़े थे और अब वो सीजन 2023 के लिए टीम के कप्तान बनाए गए शिखर धवन को मैंक अगरवाल की जगह ये जिम्मेदारी दी गए पंजाब किंग्स अपना पहला मुकाबला एक अप्रेल को खेलेगी ये मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ मोहाली के मैदान पर खिला जाएगा